नमस्कार किसान भाई, किसान मैं आज के वीडियो में बताता हूँ कि अगर दो फेस पर three phase की मोटर चलानी तो कैसे चलाएँगे। ये बात सभी को पता है कि हमें खेती के लिए छः घंटे ही लाइट दी जाती है three phase, बाकी घंटे हमें मिलती है दो फेस। तो दो फेस पर आप three phase की मोटर नहीं चला सकते, तीनों फेस होने चाहिए। तो हम कैसे चलाएँगे वो हम आपको बता देता हूँ। ये मैंने पहले से चित्र बना के रखा है, आप समझ पाए। ये स्टार्टर बोर्ड, ये ट्रांसफार्मर, ये मोटर, इसमें ये स्टार्टर लगा हुआ है, ये यहाँ पर इसके जो भाई तीनों फेसों की लाइट, ये लोड मीटर एम्पियर जैसे बोलते हैं, ये वोल्टेज और ये ऑटो स्विच यहाँ से मैनुअली चल जाएगा। ये तीनों फ्यूज, ठीक है। ये जो तीनों तारे तीन फेस जा रहे हैं, एक ये न्यूट्रल। ट्रांसफार्मर से तार चार तारें आती हैं, तीनों तो जाती है तीनों फ्यूज में, और एक होती है हमारे जो कमरा होता है उस कमरे के अंदर जो लट्टू लगा होता है, उस लट्टू या जो पंखे कनेक्शन उसके अंदर चलाने के लिए एक फेज यहाँ से लेते हैं और एक न्यूट्रल जोड़ देते हैं, तब ये चल जाता है। पर मोटर को चलाने के लिए न्यूट्रल की जरूरत नहीं होती, इसे कहीं नहीं जोड़ा जाता, ये सिर्फ कमरे के लिए होती है, ठीक है। अब ये बताता हूँ भी, ये है आपका पहला फेस, ये दूसरा, ये तीसरा। जब आपके three phase कट हो जाती है, दो फेस रहते हैं, तो आपको पहले चेक करना है कि किस में है दो फेस और कौन सा नहीं है। आपको एक लट्टू लेना है, बल्ब लेना है, उसकी दो तारें लेनी है। एक तार तो ये जो मैंने आपको बताया न्यूट्रल, इसमें जोड़ देनी है। दूसरी तार आपको यहाँ से फ्यूज निकाल के चेक करनी है किस किस में बल्ब जग रहा है, एक इसमें जग रहा है, एक इसमें जग रहा है और इसमें नहीं जग रहा, तो कहने का मतलब ये फेस नहीं है, ये दोनों फेस चल रहे हैं, समझ गए। ये दो फेस चल गए, ये नहीं है, ये कोई भी हो सकता है। मान लीजिए इन दो फेस में लाइट है और इसमें नहीं है, ऐसा भी हो सकता है। मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लीजिए इसमें फिर लाइट है, इसमें है और इसमें नहीं है, तो आपको करना क्या है, इसके फ्यूज को निकाल लेना है। ये जो फ्यूज है इसको निकाल लेना है। एक मार्केट में आता है कैपेसिटर, दो तरह के आते हैं कैपेसिटर, एक सेल जैसा होता है जो हमारे पंखे में सेल लगता है उसकी तरह होता है, थोड़ा बड़ा साइज का होता है, और एक आता है थोड़ा सा बड़े टाइप का जो बैटरी होती है हमारे बाइक की उतने बड़ा आता है, वो भी दो तार का ही होता है। कैपेसिटर तीन दो एक तीन तार वाला भी है तो वो नहीं चाहिए, वो तो हमारे होते हैं यहाँ पर लगता है स्टार्टर, वो नहीं चाहिए, हमें दो तार वाला चाहिए। ये आप अपने जितने एचपी की मोटर उस हिसाब से ला सकते हैं, उसे कह दें पंद्रह एचपी की मोटर है, हमें ये कैपेसिटर चाहिए, ठीक है। मान लीजिए इन दोनों में से कोई भी दोनों पे मोटर चल जाती है, इसकी लाइफ थोड़ी लंबी होती है, बहुत लंबे टाइम चलता है, ये दो तीन साल में जल जाता है, ठीक है। मान लीजिए कोई भी इनमें से एक ले लीजिए, एक तार तो आपको जोड़ देनी, जो दो होगा क्या कि हमें एक फेस दो फेस इनमें से किसी एक फेस का लोड इसमें डालना होगा ताकि तीनों फेस चल पाए। ये एक फेस तो चल रहा है, इसमें से एक फ्यूज निकालें, जो कैपेसिटर हमने लिया है ये कैपेसिटर है, इसकी एक तार यहाँ डालनी है, फिर फ्यूज लगा देना है, दूसरी तार यहाँ लगानी है। ये बात विशेष रूप से ध्यान रखना ही है वाली बात, सबसे मेन बात।
फ्यूज निकाल लें। ऊपर की तरफ दो जॉइंट होते हैं, एक ऊपर की तरफ होता है, एक नीचे। नीचे से लाइट आ रही होती है खंबे से और ऊपर से हमारे बोर्ड में जा रही होती है। हमें नीचे वाले से हटा लेना है, फ्यूज को ऊपर की तरफ लगाना है किसी भी तरह से। जैसे हम फ्यूज जब हम लगाते हैं तो सिर्फ जरूरी नहीं नीचे की तरफ, हम ऊपर की तरफ ऐसे भी लगा सकते हैं। जैसे ये हिस्सा ऊपर बाहर ही रह गया और एक यहाँ सीधा लगा दिया, मतलब इसके अंदर हमें करंट पहुंचाना है। ये वाला, ये दूसरे सेल का जो तार है, तार है, इस तार का एक यहाँ से करंट हमारे बोर्ड में पहुंचाना है। नीचे टच ना हो, नहीं तो ये ट्रांसफार्मर की तरफ जाएगी लाइट, जो कि गलत है। समझ गए? एक सेल का तार इस पे लगा दिया, ये तो ऑलरेडी चल ही रहा है, और एक तार इसमें लगा दिया ताकि इस जो ये फेस है, इस फेस का लोड इस पर भी चला जाए, तीनों फेस चल जाए। इसके बाद आपको करना है क्या, मोटर आपका ऑटो स्विच से नहीं चलेगी, ये बात विशेष रूप से ध्यान रख लें। ऑटो स्विच से नहीं चलेगी, कोशिश भी मत करना, आपको मैन्युअली चलाना है। एक बार इस पर क्लिक करें, चार से पाँच सेकंड बाद इस पर क्लिक कर दें, मोटर आपकी चल जाएगी। ध्यान रखने वाली बात क्या है वो समझ लें। ध्यान रखने वाली, मान लीजिए एक फेस चल रहा है, ये दूसरा भी चल रहा है, तीसरे फेज में जब सेल लगाना है तो एक तार यहाँ लगा दे, भले ऊपर की तरफ लगाएं भले नीचे की तरफ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी जो तार उसकी बचेगी वो तार हमें सिर्फ ऊपर की तरफ ही लगानी जहां से बोर्ड में लाइट जा रही है, नीचे की तरफ नहीं लगानी क्योंकि नीचे की तार ट्रांसफार्मर से जुड़ी हुई है। ठीक है, नीचे की तरफ हमें कनेक्शन नहीं देना, फ्यूज को है ऊपर की तरफ इसे लटका देना है ऊपर की तरफ सिर्फ। ठीक है, जैसे मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ, ये रहा यहाँ फ्यूज, ये यहाँ से फ्यूज को सिर्फ ऊपर की तरफ ऐसे लटका दें, ये रहे इसके दो दांत, ये बाहर रह गए, ये हमारा बोर्ड है। साइड से मैं यू व्यू बनाया, होता नॉर्मल में ऐसा है, जैसे ये यहाँ लग गया, ये यहाँ लग गया, ठीक है, ये इसके अंदर दोनों लगे, पर ये हमें यहाँ लगाना है जब तार एक लगाकर इसको लगा देना ताकि टाइट बना रहे और हमारी मोटर चल जाए। तो यही था, दो फेस को हम तीन फेस three phase की मोटर चला सकते हैं, पर इसमें ऐसा ही है हद से ज़्यादा बड़ी मोटर ना चले, जैसे बीस एच पी पच्चीस एच पी ना चलें, पंद्रह एच पी की वी सिक्स मॉडल चला सकते हैं, दस एच पी की वी एट चला सकते हैं, दस एच पी की वी सिक्स चला सकते हैं। पंद्रह एच पी की वी एट मॉडल ना चलाएं, दिक्कत आएगी क्योंकि ये जोड़ा हैवी लोड लेती है, तो दो फेसों का लोड, एक फेस का लोड दोनों फेसों पर झेल नहीं पाएगा और एक एमसीबी ट्रिप कर जाएगी हमारे ट्रांसफार्मर से। ठीक है, तो यही था आज की इस वीडियो में। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर कुछ भी समझ नहीं आया तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको प्रैक्टिकली भी बता दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट जरूर करें।